प्यारे दोस्तों, आज के video में आप सीखेंगे कि आपने who और whom का यूज़ सही तरह से कैसे करना है। आप आज उनके यूज़ करने की एक सरल लेकिन इफ़ेक्टिव ट्रिक भी सीखेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि who और whom grammar की नज़र से क्या है। Who और whom दोनों प्रोनाउन हैं। Who कौन वाक्य के सब्जेक्ट के लिए प्रयोग किया जाता है और whom किसको वर्ब के ऑब्जेक्ट के लिए यूज़ किया जाता है। अब मैं इसी बात को english में भी कहूँगा ताकि वे व्यूवर्स जो हिंदी में कंफर्टेबल नहीं हैं वे भी इसका लाभ उठा सकें। Who and whom both are pronoun. Who is used for the subject of the sentence and whom is used for the object of the verb. आइए अब देखते हैं कुछ मिक्स्ड एग्जाम्पल्स जहां who और whom का यूज़ किया गया है। तुम्हारी सिस्टर कौन है? Who is your sister? Class में कौन सो रहा है? Who is sleeping in the class? वह किससे नफरत करती है? Whom does she hate? Whom does she hate? इस खाने को किसने खाया? Who ate this food? Who ate this food? आप किसको मिलना चाहते हैं? Whom do you want to meet? Whom do you want to meet? ऊपर के एग्जाम्पल्स में who और whom दोनों का यूज़ हुआ है। अब आप जानेंगे एक ट्रिक जिससे who और whom का सारा कंफ्यूजन हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। एक वाक्य में who या whom को चुनने के लिए अपने आप से पूछें कि क्या वहाँ he और she fit बैठता है या him और her। यदि जवाब he और she आए तो who का प्रयोग करें और अगर जवाब him और her आए तो whom का प्रयोग करें। ध्यान रहे कि आप he और she की जगह राम या लता का यूज़ ना करें, नहीं तो कंफ्यूजन बना रहेगा। The simple way to know which one to use between who and whom is to ask yourself whether he or she fits there or him or her. If the answer is he or she, then use who, and if the answer is him or her, use whom. आइए अब सीखते हैं कुछ और यूज़ who के, जिससे कॉन्सेप्ट आपको और भी क्लियर हो जाएगी। english में हम who का यूज़ किसी व्यक्ति या लोगों के बारे में सवाल पूछने के लिए करते हैं। हम चीज़ों के बारे में सवाल पूछने के लिए who का यूज़ नहीं करते हैं। In English we use the word who to ask questions about which person or people. We don't use who to ask questions about things or objects. आइए सीखते हैं who के कुछ और यूजेस।
इसका यूज़ जैसे ऊपर बताया गया है, किसी व्यक्ति के बारे में सवाल करने के लिए किया जाता है। It is used as the subject to ask which person. आइए देखते हैं कुछ Example sentences. Who is that person? वह व्यक्ति कौन है? Who is your brother? आपका भाई कौन है? Who entered your home yesterday? आपके घर कल कौन आया या घुसा? Who has got the key to this room? इस रूम की चाबी किसके पास है? इसका यूज़ किसी व्यक्ति के खास तरीके के बारे में बातचीत करने के लिए भी किया जा सकता है। It can also be used to talk about a person in a particular way. जैसे who likes tea or coffee? किसे टी या कॉफ़ी पसंद है? Who is unmarried? कौन शादीशुदा नहीं है? आइए अब सीखते हैं whom के कुछ यूजेस। ये हमें उस व्यक्ति के बारे में बताता है जिस पर एक्शन का असर हो रहा है। It tells us about the person who is receiving the action. आइए सीखते हैं कुछ और यूजेस whom के। इसका यूज़ वाक्य में रिलेटिव क्लास जोड़ने के लिए और अधिक इंफॉर्मेशन जोड़ने के लिए होता है। It is used to add relative clause in the sentence and to add further information. आइए देखते हैं कुछ Example sentences. She called a boy whom she met two days ago. उसने एक लड़के को बुलाया जिसे वह दो दिन पहले मिली थी। Ramesh appreciates his daughter whom he teaches. Ramesh अपनी पुत्री की प्रशंसा करता है जिसे वह पढ़ाता है। I wish I could be the person whom I always admire. I wish I could be the person whom I always admire. काश मैं व्यक्ति हो सकूं या बन सकूं जिसकी मैं प्रशंसा करता हूं। इसका यूज़ कुछ सवाल पूछने के लिए भी होता है। It is used to ask certain questions, जैसे whom should I meet? मैं किससे मिलूं? और whom did she take help from? उसने किससे मदद मांगी? Whom का यूज़ प्रपोजिशन के बाद किसी के बारे में इनडायरेक्ट सवाल पूछने के लिए भी किया जाता है। It can be used after a preposition to ask an indirect question about someone. आइए देखते हैं कुछ Example sentences. He just asked me with whom I was going. उसने मुझसे बस इतना पूछा मैं किसके साथ जा रहा था। I don't know for whom she is doing all this. मुझे नहीं पता किसके लिए वह ये सब कर रही है। यहाँ देखिए फॉर whom से पहले यूज़ हुआ है।
आइए सीखते हैं फाइव और Example sentences जिनसे आपके सारे डाउट्स who और whom के बारे में दूर हो जाएंगे। उसकी छुट्टी के बारे में मुझे किसको सूचित करना है? To whom should I inform about his leave? To whom should I inform about his leave? तुम्हें टिप्स कौन दे रहा होगा? Who will be giving you tips? Who will be giving you tips? तुम ये बैग किसको दोगे? Whom will you hand over this bag? Whom will you hand over this bag? वह आदमी था जिसने मेरी मदद की। He was the man who helped me. He was the man who helped me. कौन मैंगोज बांटेगा और किसको बांटेगा? Who will distribute mangoes and to whom? Who will distribute mangoes and to whom? That's all I could put together in this video. आशा है कि आज के बाद आप who और whom को लेकर कंफ्यूज नहीं होंगे और किसी भी कंपेटिटिव एग्ज़ाम में पूछे गए हर सवाल को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। यदि आप इसी तरह के वीडियोस और देखना चाहते हैं तो कृपया इस video को लाइक एवं शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। It's time to take leave of you until the next video is uploaded. Take care. Bye friends.